Hello everyone and very very good morning. कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my channel. तो सुबह का टाइम हो रहा है और अभी मैं बादाम को रात में भिगो देती हूँ, तो उसी को मैं अभी खा रही हूँ और स्पर्श को भी दे रही हूँ। आज स्पर्श को स्कूल नहीं जाना है क्योंकि फिर कल उसका पेपर है, तो आज वो घर पे ही रहेगा। और आज मैं सोची हूँ ना कि लेट ना आऊँगी क्योंकि मैं भी आज थोड़ा लेट ही उठी थी। सुबह इनको ब्रेकफास्ट वगैरह लंच बना के दे दी थी, फिर मैं आधे घंटे के लिए ना लेट गई थी, तो थोड़ी सी मेरी तबीयत भी ठीक नहीं चल रही थी, तो बस इसीलिए ना आज मैं लेट ही नहाऊंगी। सुबह आज पूजा भी मैं नहीं करी हूँ, तो मैं थोड़ा उसके ऊपर का जो छिलका होता है, और यहाँ स्पर्श पता है मस्ती कर रहा था, मस्ती करने के साथ साथ ना अचानक से देखिए सोफ़ा पे उसका पैर दिख रहा है, अचानक से वो नीचे गिर गया और गिर गया, उसके बाद रोने लगा, फिर तुरंत के तुरंत वो उठ गया। मतलब तो अभी मैं बेडरूम में आ गई हूँ और मुझे यहाँ का बेडशीट चेंज करना था, तो ब्लैंकेट भी मैंने नीचे ना रख दिया है, एकदम फर्श पे नहीं रखी हूँ, वहाँ पे कुछ बिछा के तब रखी हूँ। और आज मैं ये ब्लैक वाला बेडशीट निकाली हूँ। ये बेडशीट मेरा पाँच साल पुराना है, लेकिन अभी भी इतना अच्छा है ना कि पूछो नहीं, एकदम मतलब अच्छा लगता है। और अभी तक कलर नहीं गया है, कुछ भी ख़राब नहीं हुआ है, पिलो कवर वगैरह कुछ भी ख़राब नहीं हुआ है। तो बस ऐसा लगता है कि जितने दिन चल रहा है ना इसको चलाऊँ, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जब हम खरीदते हैं तो बहुत अच्छी मिल जाती हैं और कुछ चीज़ें ऐसी मिलती हैं कि तुरंत के तुरंत ख़राब हो जाती है। ये बेडशीट मुझे बहुत अच्छा मिला था, ये शॉप से ली थी मैं, और काफ़ी मोटा इसका फैब्रिक भी है। तो यहाँ पे बेड वगैरह ठीक करने के बाद ये जो प्लांट था ये रख रात को नीचे रख देते हैं, तो फिर इसको मैंने लगाई और इसका पिलो कवर नहीं मिल रहा था ब्लैक वाले बेडशीट का, तो उसको मैं अभी ढूंढ रही हूँ क्योंकि सर्दियाँ थी ना तो उलन बेडशीट बिछाती थी, तो ये सारी चीज़ें अंदर थी। देखिए एक एक करके निकल रहा है, तो बहुत सारे ब्लैंकेट बेडशीट निकालने के बाद ये दोनों फाइनली मेरे को मिल गए हैं, दोनों के पिलो कवर। तो इसका पिलो कवर मैं अभी लगा लूँगी। और अभी स्पर्श पढ़ाई कर रहा था, हॉल में बैठा हुआ था, तो पिलो कवर लगाने के बाद फिर उसके बाद ना इसका मैं जो ब्लैंकेट है वो मैं सही करूँगी। तो अब तो दो ब्लैंकेट हमने रख दिया है, बस एक ये वाला ब्लैंकेट है, लेकिन ऐसा लग रहा है ना कि ये वाला ब्लैंकेट रख दो क्योंकि ये थोड़ा सा मोटा है, तो अब जो एकदम पतला वाला जो ब्लैंकेट होता है ना उसको ही रखना पड़ेगा। तो देखिए अभी मेरा बेडरूम अच्छे से सेट हो गया है, सब कुछ मैंने क्लीन कर दिया और चमक उठा है मेरा बेडरूम। और उसके बाद ये बाहर वाला जो कर्टन है ना इसको मैं लगा दी। और ये दोपहर के बाद का टाइम था, आ, मतलब तीन बजे के आसपास का टाइम था। मैं और स्पर्श दोनों लोग अभी बाहर थे और काफ़ी तेज़ हवा भी आज चलने लगी थी। और आज ना स्पर्श की थोड़ी तबीयत ठीक हो गई है, मेरी थोड़ी थोड़ी अभी डाउन है। और स्पर्श ना कुछ मेरे को बनाने के लिए बोल रहा था, तो वो मैं बाद में बनाऊंगी ना तो मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ से ना बाहर से मैं अभी स्पर्श को बोली कि आप एक कपड़े लेके जाओ, तब तक मम्मा उतार के लेके आ रही है। तो मैं कपड़े उतार ले रही हूँ क्योंकि सारे कपड़े सूख चुके थे और हवा भी बहुत तेज़ चल रही थी। यहाँ मैं प्लांट्स में देख रही थी ना, सारे प्लांट्स में जो जो प्लांट्स मेरे सूख गए थे सब में पत्ते आने शुरू हो गए हैं और फ्लावर भी आ रहे हैं। गेंदे के जो मैं प्लांट लगाई थी ना उसमें बहुत सारे में फ्लावर आने शुरू हो गए हैं, छोटे छोटे कली लगी हुई थी।
तो वही मैं दिखा रही थी, यहाँ हमारी दोनों की मस्ती चल रही थी, डांस वांस। मैंने बोला चलो स्पर्श आपको डांस कराती हूँ, तो यहाँ पे डांस कर रहा है स्पर्श। तो अभी मैं कपड़े भी फ़ोल्ड करने लगी हूँ। मैं सोची कि चलो आज ना साथ ही साथ मैं कपड़े फ़ोल्ड कर देती हूँ, क्योंकि अभी मुझे ना और भी थोड़ा काम है। और यहाँ पे जितने भी कपड़े इनके थे मैंने इनके हटा दिए, स्पर्श के भी फ़ोल्ड करके रख दिए, मैं अपने भी फ़ोल्ड करके, बस यहाँ पे रह गया एक मेरा जो स्वेटर है, रात के टाइम सुबह के टाइम मैं डाल लिया करती हूँ जब सो के उठती हूँ तो। और ये कॉपी था, ये मेरा था, तो मैंने उसको रख दिया। तो बस ये बेड खाली हो गया और स्पर्श का बेड अभी तैयार हो गया। तो मैं बोली सो जाओ, तो देखिए कितने पिलो लगा के ये सो रहा है। स्पर्श ने कितने पिलो लगाए हैं स्पर्श ने, वन टू थ्री एंड ये स्पर्श का पिलो फोर, उधर फेसबुक वाला है फाइव, फाइव पिलो लगा के और स्पर्श सो रहा है। तो यहाँ पे ना मैं नमकीन बनाने जा रही हूँ, जो नमक पारे होते हैं ना वो बनाने जा रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने मैदा निकाल लिया है परात में और थोड़ा सा मैं इसमें ऑयल डालूँगी, आप घी भी डाल सकते हो। और स्पर्श की डिमांड थी कि मम्मा बना दो, तो मैं वही बनाने बैठी हूँ। और यहाँ पे ना मैं उससे दुपट्टा मांगी एंड उसके बाद ना यहाँ इसमें अजवाइन मैं ऐड करूँगी, थोड़ा सा ऑयल ऐड करी, अजवाइन एंड उसके बाद थोड़ा सा नमक, और इसमें कुछ भी नहीं जाएगा, बस इसको मैं इसको मिक्स करके उसके बाद इस आटे को मैं गूँथ लूँगी। जैसे हम नॉर्मल आटा बनाते हैं ना वैसे ही हमें आटे को गूंदना है। थोड़ा सा इसका नमकीन बनाना है तो अच्छे से थोड़ा सा ज़्यादा गूंथना है, इससे क्या होगा ये सॉफ्ट होगा और जो हम नमक पारे बनाएंगे वो भी काफ़ी क्रिस्पी क्रिस्पी बनेगा। तो सोची ना कि चलो होली भी आई गई है तो ये मैं बना लेती हूँ और होली की भी तैयारी। देखिए यहाँ पे आटा मैंने गूँथ लिया है और इसको मैं अभी कवर करके ना पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दूँगी। और ये पंद्रह से बीस मिनट हो चुका है और उसके बाद मैं इसको भी बेलने के लिए जा रही हूँ। तो पहले तो मैं चकले पे ही बेल रही थी, बट मेरा चकला ना थोड़ा सा छोटा है और मैं काउंटर टॉप पे भी बेल सकती थी, बट उस पर ना मुझे भी पसंद नहीं है और ये भी नहीं खाना चाहते हैं। तो वैसे तो क्लीन रहता है, फिर भी कई लोगों का होता है ना। और ये देखिए ये जिस जिससे मैं कट कर रही हूँ ना, ये नमकीन काटने वाला ही है। आ, जैसे अगर आपके पास ये नहीं है ना तो पिज़्ज़ा कटर है तो पिज़्ज़ा कटर से भी कट कर सकते हो, क्योंकि इससे भी मैं पिज़्ज़ा कट करती हूँ। और मेरा पिज़्ज़ा कटर ना मिल नहीं रहा है तो मैं फिर इसको ही लेके चली आई हूँ। तो बस एक बार मैंने बेल के और मैं इसको निकाल ले रही हूँ। और बेल तो ये थाली को लगा के मैं बेली, अच्छे से नहीं हो पा रहा था, ज़्यादा हिल डुल रहा है। पहले मेरे को लगा कि नहीं हो जाएगा क्योंकि ये थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, बट ये अच्छे से नहीं हो पाया। फिर मैं चकला पे ही रख के और बेलने लगी हूँ और इसको भी फिर मैं बेल के पतले से एकदम बेलना है एंड उसके बाद मैं इसको कट कर लूँगी।
और यहाँ मैंने ना आधा से अधिक नमक पारे बेल के तैयार कर लिए हैं, बस लास्ट बचा है। तो मैं सोची कि ना ऑयल भी गर्म हो जाएगा, तब तक मैं ऑयल कढ़ाई में रख दे रही हूँ और वो गर्म हो रहा है और लास्ट लास्ट वाला जो है उसको भी मैं कट करके अभी निकाल ले रही हूँ। और जितनी देर में बनाई ना उतनी देर स्पर्श यहाँ पे बैठा हुआ था और मुझे पूरा बनाने में कम से कम डेढ़ घंटे तो लग ही गए थे। और वीडियो तो खैर छोटा मैंने थोड़ा ही रिकॉर्ड किया है, बट टाइम बहुत ज़्यादा लग गए थे क्योंकि मैंने आधा के जी मैदा का मैंने बनाया था। तो यहाँ पे ऑयल भी ना चेक कर रही थी, गर्म हो गया है। तो एक मैं डाल के पहले देखी देखी कि हुआ है कि नहीं, तो यहाँ पे गर्म हो चुका है। तो यहाँ पे फिर ना मैं इस नमकीन को जो भी मैं कट करके रखी हूँ, और पहले तो आपको ऐसे ना एकदम चिपका हुआ दिख रहा है ना, लेकिन जैसे जैसे ये ऑयल में फ्राई होता जाएगा, जैसे जैसे देरी होगी ना, वैसे वैसे ये सारे जो नमक पारे ना अलग हो जाएंगे और एकदम क्रिस्पी बने थे, बहुत टेस्टी बने थे। तो पहले तो सारा मतलब ऐसे ही बेल के रखी थी तो इकट्ठा इकट्ठा है, तो देखिए सारे अलग हो, होते गए ना जैसे जैसे ये बनेगा। यहाँ देखिए स्पर्श देख रहे हो, और अभी टाइम छः बज के बीस मिनट हो गए हैं और मैं पाँच बजे से आई थिंक ना, हाँ पाँच बजे से मैं बनाना शुरू करी थी, सवा पाँच से पाँच सवा पाँच हो रहा था टाइम। तो यहाँ देखिए ये इसका कलर भी अभी चेंज होने लगा है और बहुत दिनों बाद मैं ये बना भी रही हूँ, कम से कम दो ढाई साल बाद मैं ये नमक पारे बना रही हूँ। काफ़ी टाइम हो चुके हैं। मैंने इसमें टिश्यू पेपर बिछा लिया था, उसी में निकाल के मैं रख रही हूँ और कलर भी बहुत अच्छा आया है, क्रिस्पी भी बहुत बना था। उसके बाद मैं सेकंड बैच, चार पांच बैच मुझे फ्राई करना पड़ेगा तब ये होगा। तो बस ये लास्ट बैच अभी फ्राई हो रहा है और देखिए इतना सारा फ्राई हो करके ना मैंने निकाल लिया है और सारी टिश्यू पेपर गया है, तो एक्स्ट्रा ऑयल भी ना एब्जॉर्ब कर लेगा टिश्यू पेपर। तो ये लास्ट मैंने निकाल लिया और स्पर्श मांग भी रहा था कि मम्मा मुझे दे दो खाने के लिए, तो मैं उसको अब फ्राई हो गया ना तो मैं उसको दे दूँगी। और उसके बाद अभी मैं जाऊँगी थोड़ा रेस्ट करने के लिए क्योंकि साढ़े छः हो चुका था। रेस्ट करती हूँ, उतनी देर में मैं आपको एक बहुत ही प्यारी सी चीज़ दिखाती हूँ। ये देखिए बन के कितना अच्छा तैयार हुआ है।
फ्रेंड्स, ब्लॉग में आगे बढ़ने से पहले मैं आपके साथ कुछ शेयर करने वाली हूँ। मैंने अपने लिए कुछ शॉपिंग करी है जो कि आपको यहाँ दिख रहा होगा। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए, क्योंकि जब से आया है ना मुझे इतना ज़्यादा पसंद आया है कि मैं सोच रही थी कि कब मैं वीडियो बनाऊँ। अपने न्यू हैंडबैग का कलेक्शन जो कि मैंने रिसेंटली मंगाया है और ये मुझे आज ही रिसीव हुआ है। तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट जो देख रहे हैं ना ये ब्लैक कलर का है। मैं तीन हैंडबैग मंगाई हूँ, तीनों का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप लोग चेकआउट कर लेना। और My Haul Store का भी लिंक रहेगा, वहां से आप लोग देख लेना अगर आपको कोई भी पसंद आता है तो। ये आप लोग बताना कैसा हैंडबैग लग रहा है। मेरे पास ब्लैक कलर का कोई भी हैंडबैग नहीं था इस टाइप का सो मैंने ये चूज किया है। एंड इसका जो ब्रांड है एक्सोटिक ब्रांड का है ये and golden and black colour में। तो ये ना पार्टी में भी हम लेके जा सकते हैं। काफी सारा स्पेस दिया हुआ है यहाँ पे, आप नीचे यहाँ भी नीचे ब्रांड का नेम लिखा हुआ है जो कि आप देख सकते हैं। एंड यहाँ भी है, बैक साइड में भी है। एंड बैक साइड में हमें एक ये जिप मिल जाती है मोबाइल वगैरह रखने के लिए। एंड आप देख सकते हो इसका ना पूरा मैं अंदर से ओपन करके दिखाती हूँ। एंड इसकी जो प्राइस है वो थर्टीन हंड्रेड है, थोड़ा सा कॉस्टली है, है बट बहुत अच्छा है। इसमें आप स्पेस देख सकते हो कितना सारा स्पेस है, अंदर भी जिप दिया हुआ है, ये आप देख सकते हो। और हाँ, सबसे अच्छी बात इसके साथ एक ये बेल्ट भी मिल जाती है। तो मैं भी कोई भी हैंडबैग लेती हूँ तो मुझे इस टाइप के बेल्ट चाहिए होते हैं। ऐसा मैं बाहर जाती हूँ ना तो मुझे स्पर्श का ज़्यादा ख्याल रखना होता है, उसके हैंड को मुझे होल्ड करके रखना पड़ता है। कभी कभी अगर इनके साथ तो ठीक है, लेकिन मेरे साथ होता है तो मुझे उसको होल्ड करके रखना पड़ता है, तभी मुझे लगता है कि हाँ भाई मैं सही से उसको ध्यान दे पा रही हूँ। तो मुझे इस टाइप का बेल्ट ज़रूरी होता है। तो इस हैंड बैग के साथ ना मैं ये वाला बेल्ट भी अटैच कर सकती हूँ। तो मैं बस ऐसे साइड से ना जैसे स्लिंग बैग वगैरह लगाते हैं उस टाइप से भी मैं इसको लगा लूँ तो बेफिक्र मेरा हैंड फ्री रहता है, तो मैं स्पर्श को भी देख लेती हूँ। सो मुझे ये हैंडबैग बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा इस तरीके से मुझे रिसीव हुआ है। बहुत अच्छी पैकेजिंग थी इसकी, मैंने ओपन किया है, देख सकते हैं ना इसकी पैकेजिंग। एंड ये गाइज इतना सॉफ्ट है, इतना सॉफ्ट है ना कि मैं क्या बताऊँ। काफ़ी टाइम से मैं इसको कार्ट में डाल के रखी थी, बट ऐसा हो नहीं पा रहा था कि मैं ऑर्डर करूं। तो आप लोग बताना कैसा लग रहा है। कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा है, क्वालिटी भी बहुत अच्छा है। एंड इसका आप लुक देख सकते हो, लुक वाइज तो बहुत अच्छा है। एंड ये इसका फ्रंट साइड है, ये फ्रंट साइड है एंड ये इसका बैक साइड है। बैक साइड में इसके जिप दिया हुआ है, ये है। एंड इसका ना इसकी इसमें स्पेस कितना है ये मैं दिखा देती हूँ। स्पेस काफी इसमें दिया हुआ है एंड अंदर भी पॉकेट्स वगैरह दिए हुए हैं। साथ में मुझे ना इसके साथ भी बेल्ट मिल जाता है। तो मैं खासकर कोई भी बैग लेती हूँ तो मैं बेल्ट वाला देख के लेती हूँ ताकि मुझे इजी हो और स्पर्श का मैं ध्यान रख पाऊँ, कहीं भी जाऊँ तो बताना ये वाला कैसा लग रहा है। एंड उसके बाद जो मैं थर्ड बैग आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये है, ये ब्राउन कलर में। ये बहुत ही छोटा सा बैग है बट हम थोड़ा भी कभी इधर उधर जा रहे हैं ना तो हम इस बैग को ले सकते हैं। एंड इस बैग की आप इस तरीके से इसका जो बेल्ट दिया हुआ है ना, नीचे कुछ चेन सा दिया हुआ है एंड ऊपर ये वाला बेल्ट है। एंड इसको ये लेदर में ही दिया हुआ है। एंड इसको ओपन करने का तरीका ये हम ट्विस्ट करेंगे एंड ये हो जाएगा ओपन। एंड इसमें भी काफी स्पेस दिया हुआ है, इसके अंदर जो भी चीजें भरी हुई थी उसको मैंने निकाल दिया है। एंड काफी स्पेस बीच में एक जिप भी दिया हुआ है। तो अगर आप कहीं जा रहे हैं ना, कम चीजें जैसे आपको मोबाइल वगैरह लेके जाना है तो आप इस टाइप का ये वाला बैग यूज कर सकते हैं। इसके भी कलर अवेलेबल हैं, ब्लैक, ब्राउन, वाइट, ऑफ वाइट कलर, इस टाइप से ना बहुत सारे कलर इसके अवेलेबल हैं। तो बताना आप लोग को कैसा लगा मेरा हैंडबैग का कलेक्शन। मैं कहीं जाने की तैयारी कर रही हूँ, सो आगे आप लोग को पता चलेगा कि मैं क्यों इतनी शॉपिंग कर रही हूँ। तो चलिए फिर ब्लॉग की तरफ चलते हैं।
तो गाइस अभी रात के बज गए थे आठ बज के दस मिनट और मैं अभी आ गई थी किचन में खाना बनाने के लिए। बहुत ज़्यादा मैं थक गई थी, तो मैं अभी ना लेट हो गया मुझे खाना बनाने में। ऑफिस से तो ये आ गए थे, लेकिन मैं खाना लेट बनाई। तो मैं सोयाबीन आलू बना रही हूँ। आलू को मैंने बॉईल कर लिया है, सोयाबीन को भी मैंने भून लिया। तो खड़े मसाले मैं यहाँ पे सारे डाल रही हूँ और मेरी तबीयत भी ना इस टाइम पे थोड़ी ठीक नहीं लग रही थी। और अच्छा हाँ, मेरे वीडियो पे ना डेली ऐसे कमेंट्स आते हैं, कुछ टाइम से मेरी तबीयत ठीक नहीं चल रही है, बहुत टाइम से ऐसा चल ही रहा है। तो डेली ऐसा होता ही नहीं किसी वीडियो पे ना आए कि दी आप प्रेग्नेंट हो क्या, आपकी तबीयत ठीक नहीं चल रही है, मतलब रोज़ के रोज़ आता है ऐसे कमेंट्स। तो यहाँ पे सारे मसाले भी मैंने ऐड कर दिए हैं और प्याज भी मैंने जो कट करके रखा था ना उसको भी मैं डाल दी हूँ। फटाफट मैं यहाँ पे ना खाना बना रही हूँ, क्योंकि अभी देखिए लाइट अप एंड डाउन होती है, पता नहीं कैसे कैमरे में ना फोकस ही नहीं करता है, कभी-कभी एकदम डाउन हो जाती है, कभी-कभी नॉर्मल हो जाती है। तो ये देखिए दालचीनी वगैरह मैं यहाँ पे ना तोड़ रही थी क्योंकि मैं इस डब्बे में रखी, इसमें मैंने सारे मसाले भर लिए हैं। बड़ी इलायची दो में रखी हूँ, दालचीनी, सूखी लाल मिर्च, तेज़पत्ता दो में दालचीनी रखी हूँ और एक में छोटी इलायची, छोटे छोटे से लौंग वगैरह हैं। तो ये सारे मसाले ना ये लेके आए थे, बट मैं उसको रख नहीं पाई थी क्योंकि इसमें थोड़े से मसाले थे। तो बस यहाँ पे मैंने टमाटर भी कट करके और डाल दिए है और इसके बाद ना मैं ब्लॉग को शूट नहीं कर पाई, उसके लिए सो सॉरी। तो चलिए फिर इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। यहाँ मसाला मैं सब भून रही हूँ, प्याज वगैरह। तो ये भूनने के बाद सब्जी बस तैयार हो जाएगी पंद्रह से बीस मिनट में। तो चलिए फिर ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ आप लोग के साथ नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर ब्लॉग अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब।